Hello friends, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि हम अपने छोटे बच्चों को किस तरह से एक ही दिन में घड़ी देखना सिखाएँ, वो भी बहुत ही परफेक्शन के साथ। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ज़रूरी है कि घड़ी दिखाने से पहले अपने बच्चों को हम फाइव का टेबल ज़रूर लर्न कराएँ, क्योंकि बिना फाइव के टेबल के बच्चों को घड़ी देखना नहीं आएगा। तो वन से लेकर टेन तक तो सभी बच्चों को फाइव का टेबल लर्न करा देंगे, यानी फाइव वन ज़ा फाइव। आप ये ना समझे कि वन टू थ्री का टेबल लर्न कराना, फाइव का टेबल लर्न कराना है, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, इस तरीके से फाइव का टेबल आपको सबसे पहले लर्न कराना है। अब बात आती है कि इलेवन पर बच्चों को क्या समझाना है। तो इलेवन पर बच्चों को बस ये बताना है कि फिफ्टी के बाद हमें फिफ्टी फाइव बस नंबर हमें याद रखना है कि फिफ्टी में अगर हम फाइव ऐड कर देंगे तो फिफ्टी फाइव हो जाएगा। तो इलेवन का सुई आते ही यहाँ पर फिफ्टी फाइव हम बोलेंगे। तो हम बच्चों को कैसे सिखाएँगे घड़ी देखना? अगर हम बच्चों को सबसे पहले ये बताएँगे कि ये जो छोटी सुई होती है ये हमारी हमारी आर की सुई होती है, यानी घंटे की सुई होती है, और दूसरी जो ये बड़ी सुई होती है वो ये मिनट की सुई होती है, तीसरी ये सुई जो होती है जो लगातार चलती रहती है वो हमारी सेकंड की सुई होती है। आप सिखाने के लिए एक ऐसी घड़ी, कोई आपके पास पुरानी ऐसी कोई घड़ी पड़ी हो, आप उस घड़ी के माध्यम से सिखा सकते हैं, या आपकी कोई हाथ की घड़ी हो जिस पर नंबर बने हो और उसमें ऐसा घुमाने का सिस्टम हो, तो आप उसके माध्यम से भी बच्चों को एक ही दिन में बहुत ही आसानी से घड़ी देखना सिखा सकते हैं। तो इसमें शुरू, सबसे पहले आप शुरू कीजिए बारह बजे से, क्योंकि बारह बजे का एक ऐसा टाइम होता है जो दोनों सुइयां जो होती हैं वो एग्जैक्ट एक ही नंबर पर होती हैं। तो आप सबसे पहले बच्चों को बताएंगे छोटी सुई बारह पर है और बड़ी सुई भी बारह पर है, तो इसलिए इसमें जब बड़ी सुई, जब कभी भी बड़ी सुई बारह पर हो तो एग्जैक्ट वही नंबर बजता है जिस नंबर पे छोटी सुई होती है। जैसे यहाँ पर मैं आपको बताने वाली हूँ, जैसे अब मैं ये सुई वन पर कर रही हूँ, ये देखिए अब मैंने ये सुई वन पर कर दी है। तो अब हम बच्चों को बताएंगे कि यहाँ पर एक बजा है या वन ओ क्लॉक हुए हैं, इंग्लिश में आप बताना चाहें तो वन ओ क्लॉक हुए हैं। और जब भी सुई आपकी मिनट वाली बारह पर होगी, यानी ट्वेल्व पे जब भी सुई होगी तो हमेशा वही नंबर बजेगा जिस नंबर पे छोटी सुई होगी। एक बार अपने बच्चे के माइंड में आप इस बात को फिट कर देंगे तो बच्चा हमेशा के लिए याद रखेगा, यानी बारह पे सुई आ गई तो वही नंबर क्या जिस नंबर पे छोटी सुई है उतने ही बजे हैं। अब बच्चे को हम ऐसे करके दिन में, अगर आपके बच्चे को फाइव का टेबल याद है तो आप कई बार बच्चों से इस घड़ी के माध्यम से अपने आप सुई हटा घटा बढ़ा सकते हैं कि आपने किसी भी नंबर पे ला के ऐसे आप बच्चों से पूछ सकते हैं कि अब बताइए अब कितना बज रहा है तो बच्चा फ़ौरन बता देगा फाइव का टेबल नाइन तक पढ़ लेगा और फ़ौरन उसे बता देगा कि फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव और वन और टू के बीच में है तो वन और five five one forty five हुए हैं। इस समय वन फोर्टी फाइव हुए। ये भी आपको बहुत बताना ज़रूरी है कि अभी ये टू पे पूरी तरह सुई नहीं आई है, इसीलिए अभी वन में ही काउंटिंग होगी इसकी। तो वन फोर्टी फाइव हुए हैं या एक एक बजकर पैंतालीस मिनट हुए हैं। इस तरीके से आप इस सुई के माध्यम से कई बार आप घुमा घुमा के बच्चे से पूछ सकते हैं। बस ये तरीका इसका यही रहता है कि आप एक दिन में कोई ऐसी कोई ख़राब घड़ी हो आपके घर में पड़ी हुई, इसके माध्यम से बच्चों को बताइए जिस पे नंबर लिखे हों। अब ये देखिए यहाँ पर इलेवन पर सुई आ गई है तो बच्चों से पूछिए ये कितने बज रहे हैं तो बच्चा बता देगा तुरंत कि एक बजकर पचपन मिनट हुए हैं या इंग्लिश में वन फिफ्टी फाइव हुए हैं। तो इस तरीके से बच्चा सीख जाएगा। बस आपको एक बार बताना है कि टेन के बाद जो इलेवन की सुई आई है, बस इलेवन की सुई पे आपको फिफ्टी फाइव बोलना है। और जब ट्वेल्व पे अगर सुई आ जाती है एग्जैक्ट, जब ट्वेल्व पे सुई आ जाएगी एग्जैक्ट, तो वो एक मिनट, हाँ ये ट्वेल्व पर सुई आ गई। तो मैंने आपको भी बताया था कि ट्वेल्व पर सुई अगर आ गई है, बड़ी वाली मिनट वाली सुई ट्वेल्व पर आ गई है, तो वही बजेंगे जो आर की सुई होगी। तो आर पे इस समय पूरे एग्जैक्ट टू पर सुई है और मिनट की सुई हमारी ट्वेल्व पर है, इसलिए इस समय टू ओ क्लॉक हुए हैं, यानी दो बजे हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। अगर आप इस तरीके से कोशिश करेंगे तो ज़रूर एक ही दिन में बच्चा आपका बहुत अच्छी तरह घड़ी देखना सीख जाएगा। मैंने भी अपने बच्चों को इसी तरीके से घड़ी देखना एक ही दिन में सिखाया है। तो आप भी इस वीडियो को देख के ज़रूर कोशिश कीजिएगा। और ये वीडियो आपको कैसी लगी है प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.